Stock market trading और डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर का क्या रिश्ता है? अगर आपके मन में भी ये सवाल है तो मैं आपको इस सवाल का जवाब देने वाली हूँ। आज भी हमारे आसपास ऐसे कई लोग हैं जो जानकारी के अभाव या जागरूकता की कमी के कारण निवेश के लिए शेयर बाजार को नहीं चुनते हैं। शेयर बाजार के बारे में स्पष्ट जानकारी होने पर भी उनमें शेयर बाजार में निवेश करने की हिम्मत नहीं होती है। लेकिन अगर मैं आपसे कहूं कि लगभग 107 साल पहले एक मराठी व्यक्ति ने स्टॉक मार्केट इन्वेस्टमेंट कंसल्टेंसी की स्थापना की थी, तो आप इस पर विश्वास नहीं करेंगे। जी हाँ, लेकिन ये सच है। जिस शेयर बाजार में 2021 तक मराठी लोगों का प्रतिशत बढ़ने लगा, उस शेयर बाजार में डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर ने 107 साल पहले से ही कदम रखा था। डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर के व्यक्तित्व के ऐसे कई पहलू हैं। उन्होंने एक ही जीवन काल में कई अलग-अलग ऐतिहासिक और कार्यात्मक भूमिकाएं निभाई हैं। ऐसी भूमिकाएं जो आज भी सभी के लिए एक आदर्श मानी जाती हैं। वह एक महान वक्ता थे। वह एक राजनीतिक नेता थे, पत्रकार, संपादक, लेखक, शोधकर्ता, वकील और समाज सुधारक भी थे। लेकिन आज हम उनके जीवन के दूसरे पहलू यानी बाबासाहेब और उनके शेयर बाजार के बारे में बात कर रहे हैं। 1917 में बाबासाहेब आंबेडकर कोलंबिया में अध्ययन करने के बाद भारत लौट आए और अपने आगमन के तुरंत बाद उन्होंने एक कंपनी की स्थापना की। इस कंपनी का नाम स्टॉक एंड शेयर्स था। कंपनी का कार्यालय दलाल स्ट्रीट पर था, जहां आज शानदार बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज खड़ा है। दिलचस्प बात यह है कि बाबासाहेब उस समय केवल 26 वर्ष के थे। इससे हमें पता चलता है कि इतनी कम उम्र में देश में इतनी सामाजिक प्रतिकूलता होने और आर्थिक विचारों के प्रति जागरूकता न होने पर भी वह समय से कितना आगे सोचते थे। आज के समय में स्टार्टअप आदि सामान्य चर्चा का विषय बन गया है, लेकिन बाबासाहेब ने 100 से 107 साल पहले एक कंपनी की स्थापना की और यह शेयर बाजार के बारे में है। उनकी आर्थिक सोच कितनी आधुनिक और व्यावहारिक थी।
इससे यह साबित होता है। आज इतने सारे स्रोत और ऑनलाइन डिजिटल मीडिया पर जानकारी उपलब्ध होने के बावजूद भी बहुत से लोग शेयर बाजार की ओर रुख करने की हिम्मत नहीं करते हैं, या फिर कईयों की अज्ञानता भी सामने आती है। लेकिन सेंसेक्स निफ्टी से 50 साल पहले बाबा साहब ने एक स्टॉक मार्केट कंसल्टिंग कंपनी की स्थापना की थी। इससे पता चलता है कि हमारे मसीहा बाबा साहेब समय से कितना आगे सोचने की क्षमता रखते थे। शुरुआत में कंपनी के शेयर बाजार शेयरों ने अच्छा रिटर्न दिया। अब अगर हम 2024 के बारे में भी सोचें तो इसका मतलब आज के समय में आज भी बहुत से लोग नहीं जानते कि मुद्रा व्यापार किस प्रकार का होता है। बहुतों ने इसके बारे में सुना भी नहीं है। आज निवेश करने के लिए बहुत सारे प्लेटफॉर्म और सीखने के लिए सब कुछ होने के बावजूद आज भी मुद्रा व्यापारी विशेषज्ञ उंगलियों पर गिनती तक ही पा सकते हैं। लेकिन बाबा साहब ने स्टॉक मार्केट के साथ-साथ करेंसी ट्रेडिंग भी की है, और वो भी 100 साल पहले। एक बार बाबा साहब को निवेश के लिए पैसों की जरूरत पड़ी थी, लेकिन उनके पास नहीं होने पर उन्होंने अपने पारसी मित्र नवल भाटे से 2000 रुपए मांगे। अब आप सोचेंगे कि कर्ज कौन लेता है और निवेश कौन करता है, लेकिन जोखिम पुरस्कार और दुर्लभ जीवन प्रबंधन और वैश्विक अर्थशास्त्र को कौन जानता है? वह उधार लिए गए पैसे से भी पूंजी जुटा सकता है और रिटर्न कमा सकता है। यह बात बाबा साहेब ने सिद्ध कर दी थी। बात यह है कि बाबा साहेब को जानकारी थी कि आने वाले समय में जर्मन मुद्राओं की कीमत बढ़ जाएगी और इसके लिए उन्होंने एक मित्र से उधार लिए गए पैसे को मुद्रा में निवेश किया और कुछ ही दिनों में उन्होंने बहुत अच्छा लाभ कमाया। अपना उधार लिया हुआ पैसा भी वापस कर दिया। इतना ही नहीं, बाबा साहेब ने शाहू महाराज से 200 पौंड भी लिए थे, लेकिन इस बार रुपए के मुकाबले पाउंड की कीमत गिरने से उनमें थोड़ी निराशा हुई। कुल मिलाकर उनकी जो कंपनी थी उसका काम जबरदस्त तरीके से शुरू हो रहा था। लेकिन 100 साल पहले इन्वेस्टर स्पष्ट रूप से उच्च जाति के थे।
बाद में जब निवेशकों को पता चला कि ट्रेडिंग करेंसी कंपनी चलाने वाला व्यक्ति दलित है, तो उन्होंने इन्वेस्ट करना बंद कर दिया और अंततः जातिगत भेदभाव के कारण कंपनी बंद हो गई। इससे पता चलता है कि यह विचार कितना क्रांतिकारी और दूरदर्शी है कि हमें सामाजिक मोर्चों पर लड़ते हुए एक कंपनी शुरू करनी चाहिए या किसी तरह का उद्योग लगाना चाहिए। इतना ही नहीं, बहिष्कृत हितकारिणी सभा की स्थापना 1924 में बाबा साहब ने की थी और उन्होंने जो उद्देश्य लिखा था उसमें उन्होंने यह भी लिखा था कि हमारा उद्देश्य उद्योजक का निर्माण करना है। इतना ही नहीं, इसके उद्देश्यों में कृषि एवं औद्योगिक कौशल का प्रशिक्षण के बारे में भी लिखा गया। बाबा साहेब ने एक बार अपने दोस्तों को एक पत्र लिखा था और इसमें उन्होंने बाबा साहेब के बेटे यशवंत और उनके भतीजे मुकुंद से उन्हें बैंकिंग और खुदरा व्यापार सिखाने के लिए कहा था। तो इससे पता चलता है कि आर्थिक दृष्टि से बाबा साहब के विचार कितने स्पष्ट थे। इतना ही नहीं, बाबा साहब ने अपने मित्र वराले को तंबाकू का व्यवसाय स्थापित करने के लिए तीस हजार रुपए की आर्थिक सहायता भी दी। इसलिए बाबा साहब के बारे में बात करते समय उनके इस अनेक पहलू को सामने रखना जरूरी है और यही बाबा साहब को सच्ची श्रद्धांजलि होगी। इसीलिए डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर को महानायक कहा जाता है। इस तरह के और जानकारीपूर्ण वीडियो के लिए Jay Bhim Jay Bharat चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद। इस तरह के और जानकारीपूर्ण वीडियो के लिए Jay Bhim Jay Bharat चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब।